Hello friends, आप सभी का स्वागा देक ने वीडियों Friends, इस वीडियों बात करने वालाओं किस तरीके से आप अपने phone में easily screen lock को set कर सकते हैं बहुत लोगा पर नहीं पता होता है screen lock कैसे set करते हैं तो आज के वीडियों में यहीं बात करने वालाओं चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देचेगा चलिए शुरू करते हैं आप देख सकते हैं फिलाल मेरे फोन में कोई भी लॉक नहीं लगा हुआ है बस सिंपली मैं उबर करता हूँ आपका स्क्रेन अनलोग हो जाते हैं ठीक है तो इसको वापस से सेट करने के ल जरूरत नहीं परेगी यह मेरा आपसे वादा है ठीक है चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना होगा सेटिंग में जाने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा और यहाँ पे सिक्योर्टी का नाम का ओप्संस दिखेगा जैसे इस प आप देख सकते हैं यह है पेटर लोग पिन पासवर्ट और यहां पे देखने को मिलेगा नेंज पासवर्ट ठीक है तो चलिए शुरू करते है सबसे पहले मैं आपको पैटर लोग सेट करना बताता हूं तो आप देख सकते हैं मेरे फॉन में अभी कोई भी लोग लगा वह तो मैं इस पे पेटर्ण लोग पे क्लिक करूँ का और यहां से यह वाला लगा लेता हूं एक्जामपल के लिए आप चाहे तो कोई भी लोग लगा सकते हैं और इसको प्रो कर दिया और यहाँ पर show and hide का option दिखेगा तो यहाँ पर don't show पर किलिक कर दिजिए और यहाँ पर done पर किलिक कर दिजिए ठीक है उसके बाद आपका screen lock है जो की pattern lock में लग गया है ठीक है pattern lock लगने के बाद आप दिख सकते हैं इस type का options दिख रहा है अब यहाँ पर इस तरीके से pull सकते हैं तो यह pattern lock लग गया है अब मैं आपको दूसरा lock लगाना बताता हूं इसके लिए आपको setting में जाना है वापस से वापस से आपको security पर click करना है और यहाँ पर screen lock पर click करना है और यह जो भी lock लगाए थे अभी pattern lock उसको draw कर दीजे screen lock जो भी लगाए यहाँ पर pin पर click किजे और यहाँ पर done पर click कर दीजे next पर और जो भी password लगाना चाहते है वो इसको यहां पर दोख कर दीजिए यहां लिख दीजिए ठीक है तो मैंने एक दो तीन चार लगाना चाहता हूं आप चाहता हूं अब चाहता हूं तो कुछ और भी नंबर देड़ वर्ट वगएरा कुछ भी डाल सकते हैं मौमी पापा फेरेंट किसी का में ठीक है पर यहा आपको बताता हूं नेम पासवर्ट कैसे लगेंगे यह भी बहुत लोग को नहीं पता होते हैं नेम पासवर्ट कैसे लगाते हैं इसके लिए वापस से सेटिंग में जाना होगा setting वे जाने के बाद आपको यहाँ पर इस तरीके का option दिखेगा उपर के scroll करना है और यहाँ पर security वाले options पर क्लिक करना है उसके बाद आपको इस टक का interface दिखेगा यहाँ पर screen log वाले options पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको एक, दो, तेन, चार जो भी पासवर्ड लगाए था उसको खोल दीजिए खोलने के बाद वापस से आपको यह सारे block आपको शो हो जाएंगे शो होने के बाद पासवर्ड वाले options पर क्लिक कीजिए बाकी मैं दो पासवर्ड तो बता ही चुका हूँ और यह तीसरा आ चुका है और यहाँ पर इस पर हम क्लिक करेंगे क्योंकि तीन ही पासवर्ड होता है जो आप लगा सकते हैं जिसे name पासवर्ड हो गया और patent और pin पासवर्ड ठीक है तो यहां पर क्या कर सकते हैं यहां पर जैसे कि मैं लिख देता हूं मुद्केश यह मेरा नाम है तो मैंने यहां पर लिख दिया यहां पर डन कर दिया फिर चलिकेंगे एक बड़ दुबारा लिख लिए पर दुबारा जाओ मंकम की लिख दिए ठीक है शाइए यहां पर पासवाड भी सेफ हो चुका है तो आपका MK मैंने set किया है और दो बार और हमारा यह राइट का बटन दिखेगा आपको इस पर क्लिक करना हो गाद तो इस तरीके से लगा सकते हैं और हटाना भी पता दें तो बहुत लोग को हटाना नहीं आता है तो इस क्लिक किजिए और यहां पर जो भी MK, MK लिखे हो, आप उस पर DUN पर क्लिक कर दीजिए, यहां पर Swipe वाला बटन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है, और यहां पर Delete का Option देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है, आपके डिवाइस का जो की Screen Lock हट भी गया, तो Password वाला Lock भी बता द अधिया मैंने जो भी इसमें Features थे, वीडियो प्रसानत लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा,